नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pramila boutique पर। आज हम करेंगे हैवी Patiala salwar की cutting, वो भी ढाई मीटर कपड़े में। तो ये हमारा कपड़ा है। सलवार की तैयार लेंथ है हमारी साढ़े पैंतीस इंच। सबसे पहले हमने कपड़े को खोल लिया है। खोल के हम इसको नाप के आपको दिखा देते हैं हमारा कितना कपड़ा है। ये देखिए पचास इंच है, पचास इंच यानी कि हमारा ढाई मीटर कपड़ा है। हम कपड़े को खोल लेंगे, खोल के हम कपड़े को सिंगल कर लेंगे। खोलने के बाद हम इसे कानी की तरफ से डबल फोल्ड करेंगे, यानी कि इस तरह से अर्ज के हिसाब से, अर्ज के हिसाब से भी आप इसको बोल सकते हैं। इस तरह से हम कपड़े को डबल फोल्ड कर लेंगे। कपड़े को बराबर हम कर लेंगे। अगर कपड़े में थोड़ी बहुत भी कान है तो सबसे पहले हमें उसको निकाल लेना होता है। उसके बाद हम कपड़े की लंबाई नापते हैं। कपड़े की यानी कि सूट की लंबाई, कमीज़, सूट, सलवार जो भी हम निकाल रहे हैं, सबसे पहले हमें कान निकालने के बाद उसकी लंबाई नापते हैं। जितनी हमें बेल्ट लगानी है, बेल्ट का कपड़ा हम अलग से छोड़ देते हैं। जैसे हमें चार इंच की बेल्ट लगानी है तो इस तरह से हम चार इंच कपड़ा ऊपर छोड़ देंगे और उसके बाद हम नापेंगे। साढ़े पैंतीस इंच की हमें तैयार सलवार रखनी है तो छत्तीस छत्तीस इंच हम कपड़ा लेंगे। छत्तीस इंच पर हम निशान लगा लेंगे। इस तरह से देखिए हमारा ये बत्तीस इंच कपड़ा है। दोनों तरफ से हम बत्तीस इंच पर हम यहाँ निशान लगा लेंगे। इस तरीके से हम निशान लगा के एक सीधी लाइन ड्रॉ करके कपड़े को अलग-अलग निकाल लेंगे। इस तरह से हमने ये गोडे का कपड़ा अलग निकाल लिया है। अब हमें जितनी गोडे की चौड़ाई है उस हिसाब से पहले गोडा इसमें से हमें निकाल लेना है। गोडे की चौड़ाई रखनी है हमें बारह इंच तैयार, क्योंकि साढ़े छः इंच के हमें पोंचे तैयार रखने हैं। कलियां हमें बिल्कुल अंदर से लेनी है। जितनी हमें कलियां नीचे से लेंगे उतनी अच्छी ही हमारी सलवार की सेफ आएगी। इस तरह से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और ये देखिए बारह इंच पर का हमने गोडा निकाल लेना है।
ये निकाल लिया है हमने गोडा। अब निकालेंगे इसमें से हम बेल्ट। ये हमारा जो गोडा निकाला है उसी की साइड से हम बेल्ट निकालेंगे। बेल्ट हमें तैयार रखनी है चौबीस इंच, मतलब पच्चीस इंच कपड़ा हम इसमें लेंगे। हाफ इंच हमारा सिलाई में उस तरफ से जाएगा, हाफ इंच हमारा इस तरफ से जाएगा। पच्चीस इंच पर हमने निशान लगाया बेल्ट की। अगर हम चार इंच की बेल्ट तैयार रख रहे हैं तो सात इंच कपड़ा हम बेल्ट की चौड़ाई के लिए लेंगे। अगर हम पाँच इंच की बेल्ट तैयार रख रहे हैं तो हम आठ इंच बेल्ट की चौड़ाई के लिए लेंगे। तो ये देखिए हमने सात इंच पर निशान लगाया है। इस तरह से हम बेल्ट निकाल लेंगे। ये जो हमारा कपड़ा बचा है इसे हम पोचे की पट्टी में यूज करेंगे। एक हमारी ये होगी और एक हमारी ये हो गई। ये हमारी दोनों पोचों की पट्टी तैयार होगी। तो ये हमारी पोचे की पट्टी, बेल्ट और गोडे निकले आए हैं। ये है हमारा कली के लिए कपड़ा। अब इसको हम डबल फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हम कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। कपड़े को एक सार हम कर लेंगे, पूरी सलबटे हम निकाल देंगे। इस तरह से हम कपड़े को रख लेंगे। अब जितनी हमारी गोडे की लंबाई थी उस हिसाब से हम कली का निशान लगाएंगे। जैसे हमारी गोडे की तैयार लंबाई थी बत्तीस इंच, तो बत्तीस इंच हम नापेंगे और बत्तीस इंच पर हम निशान लगाएंगे इस तरह से। अब जितना कपड़ा हमारा ऊपर बचा है, ऊपर कपड़ा बचा है हमारा साढ़े तीन इंच, उसी हिसाब से हम दूसरी तरफ निशान लगा देंगे।
ये देखिए, ये हमने साढ़े तीन इंच ही दूसरी तरफ निशान लगा दिया है। अब हमें जितनी कली की चौड़ाई लेनी है, कली की चौड़ाई लेंगे हम डेढ़ इंच। दोनों तरफ हमने कली की चौड़ाई का डेढ़ डेढ़ इंच निशान लगा लिया है। पहले हमने जितनी ये कली की चौड़ाई ली है उसको हम उतना ही कट कर लेंगे दोनों तरफ से। इस तरह से हम कली को चौड़ाई के हिसाब से कट कर लेंगे। डेढ़ इंच हमने इस तरफ से कट कर ली है और डेढ़ इंच हमने इस तरफ से कर ली है। अब हमें इसमें क्या करना है, इस तरह से जो कॉर्नर इस तरफ बना है और इस तरफ बना है, इन दोनों कॉर्नरों को पकड़ के इस तरह से कली को हमें इस तरीके से रख लेना है रेब में। इस तरह से हमें इसको रेब में रख लेना है। अब हमें इसमें क्या करना है, चाहे तो हमारी ये जो रेब बनी है उस पे हम निशान लगा सकते हैं, या चाहे हम इसको जिस तरीके से हमने ये रखी है उसी तरीके से हम इसको काट सकते हैं। तो जिस तरीके से हमने रखी है उसी तरीके से हम इसको काटेंगे। इसमें हमें निशान लगाकर दोबारा से उठा के फिर से इसको सेट नहीं करना पड़ेगा। जिस तरह से हमने इसको रखा है उसी तरीके से हम इसको काट लेंगे। अब हम इसके ऊपर से एक कली के को उठाएंगे और कानी से कानी मिलाते हुए इस तरह से हम कलियों को रख लेंगे। ये देखिए, हमने चारों कलियों को एक दूसरे के ऊपर रख लिया है। ये यहाँ कानी को कानी के ऊपर रखते हुए अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें से निकालेंगे आसन। आसन हमें क्या करना है, अगर हमने चार इंच के ऊपर बेल्ट ली है तो हमें दस इंच का आसन निकालना है। अगर हमें ऊपर पाँच इंच की बेल्ट लगाई है तो हमें नौ इंच का आसन निकालना है। आसन की तैयार हमारी लंबाई होती है चौदह इंच।
चौदह इंच हम काटेंगे, तेरह इंच हमारा तैयार रह जाएगा। वैसे हम अपनी चॉइस के हिसाब से जैसे भी चाहे वैसे रख सकते हैं। बाकी हमारा नॉर्मल आसन होता है तेरह या चौदह इंच तैयार है, तो हम इसका चौदह इंच आसन हमें ये तैयार रखना है। मैं चौदह इंच ही आसन तैयार रखती हूँ, किसी का भी काटती हूँ तो। पंद्रह इंच पर हमने ये निशान लगाया, दस इंच पर हमने ये निशान लगाया है और इसको हम अलग निकाल लेंगे अंदर वाले कपड़े को। इस तरह से हमने ये चारों कलियों का एक साथ आसन कट कर लिया है। ये देखिए हमारी कलियों की चौड़ाई। अब हम, हमें अब इसमें और क्या चीज़ करनी है, कली में हमें कली को इतना हमें काट के अब इसमें क्या करना है, कई बार जब हम सिलाई करते हैं, सिलाई करने के बाद जब हम सलवार को डालते हैं तो हमारी यहाँ से ये झोल पड़ जाती है कलियों में। तो सारी सलवार काटने के बाद जब हमारी सलवार की पूरी कटिंग हो जाती है तो ये कलियों की जो हमारी रेब है, एक एक इंच हम रेब को निकाल लेते हैं। यहाँ आसन से हमें शुरुआत नहीं करनी है, आसन से तीन इंच नीचे से हम लेंगे और इस तरह से चारों कलियों को एक दूसरे के ऊपर रख के इस तरह से हमें काट देना है। ये बिल्कुल हमें कलियों तक, कलियों की जितनी चौड़ाई है चौड़ाई हमें बराबर रखनी है, बस कलियों के ऊपर से हमें यहाँ इतना इसको काट देना है एक इंच ही, जिससे पीछे से हमारी सलवार में झोल ना हो। अब ये जो हमारी जुड़ी हुई कलियां हैं तो उनको अलग-अलग कर लेते हैं। अब मैं आपको कलियों की चौड़ाई नाप के दिखा देती हूँ कितनी है। ये देखिए पैंतीस इंच की हमारी कलियों की चौड़ाई है। ये हमारी बहुत हैवी सलवार बन गई है। अब हमें इसमें क्या करना है, इस तरह से हमें कलियों को रखना है, कलियों के आगे हमें गोड्डे को रखना है। इस तरह से हम गोड्डे को मिलाएंगे।
कलियों के ऊपर सिलाई को हम उतना चढ़ाएंगे जितनी हमें सिलाई लगानी है, एक दूसरे के ऊपर इतना हमें रख लेना है। और हम पौना इंच आगे से गोडे की कटाई करेंगे जिससे हमारी पोचे पे झोल ना आए। तो ये देखिए हमारी फुल हैवी सलवार ढाई मीटर कपड़े में बनके तैयार है। ये हमारी कलियां और गोडे, बेल्ट और पोचे की पट्टी। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।